Hello friends, GK fundamental पर एक बार आपका फिर से स्वागत है। आज की क्लास में हम 51 वर्ड सब्स्टिट्यूशन करेंगे। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं। तो पहला, being unable to pay one's debt, इसका क्या होगा? इसका मतलब होता है जो किसी ने किसी से या फिर बैंक से कर्ज लिया हो और उसे चुकाने में असमर्थ हो तो उसे बोलते हैं हम Insolvent, यानी कि दिवालिया। Next, the study of the function of the body, यानी कि जो हमारे बॉडी के जो फंक्शन होते हैं उसकी स्टडी के बारे में अध्ययन करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं हम Physiology, यानी कि शरीरविज्ञान। Next, the science of for telling events by stars, यानी कि जो स्टार्स की जो घटना है तो स्टार्स में उसकी साइंस होती है उसे हम क्या बोलते हैं? तो उसे बोलते हैं हम Astrology, यानी कि ज्योतिषशास्त्र। Next, Government by officials in a state, तो उसे हम क्या कहेंगे? तो उसे हम कहेंगे Bureaucracy, यानी कि नौकरशाही। Next, An office without any work but high pay, जो इसका मतलब जो आदमी काम कम करे और जो सैलरी वगैरह ले वो हाई करे, चार्ज हाई करे, तो उसे हम क्या कहेंगे? तो उसे हम करेंगे Sinecure. Next, A medicine to counteract that effect of a poison, यानी कि जो जहर की दवाई होती है उसे हम क्या बोलते हैं? मेडिसिन दवाई, तो उसे हम बोलते हैं एंटीडोट, यानी कि प्रतिकारक। Next, an admirer of art, यानी कि कला प्रेमी, एडमायर होते हैं हमारा प्रशंसा, तो एडमायर ऑफ आर्ट को हम क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं dilettante. Next, that which can not be moved, यानी कि जिसे एक जगह से दूसरी जगह ना ले जाया जा सके या फिर उसे हिलाया ना जा सके, तो उसे हम क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं हम इमोबिल, यानी कि स्थिर। और जिसे एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सके उसे बोलते हैं हम मोबिल, यानी कि अस्थिर। Next, the study of insects, यानी कि जो कीटों की स्टडी होती है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं इंटोमोलॉजी, यानी कि कीट विज्ञान। नेक्स्ट करते हैं, चलो, wish to do good to others, यानी कि दूसरों के बारे में अच्छा सोचने वाला या फिर अच्छा करने वाला, तो उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम कहते हैं बिनोलेंस, यानी कि दूसरों की भलाई सोचने वाला, अच्छा करने वाला। Next, way out for water और स्ट्रीम, यानी कि जो हमारी भाप होती है या फिर पानी होता है उसके निकलने के स्थान को हम कहते हैं आउटलेट, यानी कि जो उनका पानी और भाप के निकलने की जगह उसे हम कहते हैं outlet. Next, troops trained for being dropped by parachutes, यानी कि जो हमारे कमांडो वगैरह होते हैं जो जहाज से आते हैं वो हवाई जहाज में से पैराशूट के द्वारा, तो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं पैराट्रूप्स, यानी कि छतरी सेना। नेक्स्ट करते हैं, that which is pig like, यानी कि जो सुअर जैसा हो उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम कहते हैं पोर्सिन। और जो that which is lion like, जो शेर जैसा हो उसे हम कहते हैं लियोनाइन। और that which is fox like, जो लोमड़ी जैसा हो उसे हम कहते हैं वुल्पाइन। और that which is dog like, जो कुत्ते जैसा हो उसे हम कहते हैं कैनाइन, यानी कि जो सुअर जैसा हो उसे कहते हैं हम पोर्सिन, जो शेर जैसा हो उसे कहते हैं हम लियोनाइन, और जो लोमड़ी जैसा हो उसे कहते हैं हम वुल्पाइन, और जो कुत्ते जैसा हो उसे कहते हैं हम कैनाइन।
Things taken by robbers, यानी कि जो हमारे लुटेरे होते हैं उनके द्वारा लूट का सामान होता है उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम कहते हैं बूटी, यानी कि लूट का सामान। Next, that which exist separately from other people, यानी कि जो व्यक्ति दूसरों के तुलना में अलग रहना पसंद करे तो उसे हम बोलते हैं इंडिपेंडेंट, यानी कि स्वतंत्र। Next, study of oceans and their phenomena, यानी कि समुद्र की जो अध्ययन होता है या फिर समुद्र में होने वाली घटनाओं की अध्ययन को हम कहते हैं ओशिनोग्राफी, यानी कि समुद्र विज्ञान। नेक्स्ट करते हैं स्टडी ऑफ लॉ, यानी कि जो कानून का अध्ययन होता है उसे हम बोलते हैं नोमोलॉजी। और जो स्टडी ऑफ फॉसिल्स, यानी कि जो हमारी जीवाश्म का अध्ययन होता है उसे हम बोलते हैं प्लेंटियोलॉजी, उसे हम बोलते हैं प्लेंटियोलॉजी, यानी कि जीवाश्मिकी। Next question, study of ancient thing like tombs, buried towns, यानी कि जो हमारा मकबरों का अध्ययन होता है उसे हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं? आर्चियोलॉजी, यानी कि पुरातत्व विज्ञान। Next, strong dislike between two persons, यानी कि जो दो व्यक्तियों के बीच में जो स्ट्रॉन्ग डिसलाइक यानी कि अधिक घृणा होती है उसे हम क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं एंटीपैथी, यानी कि विद्वेष। तो दोनों के बीच में अधिक घृणा है उसे बोलते हैं antipathy. Next, stream flowing into another river, another big river, यानी कि जो कोई भी धारा है वो जाकर बड़ी नदी में मिल जाए उसे बोलते हैं सहायक नदी, यानी कि ट्रिब्यूटरी, ट्रिब्यूटरी, तो उसे बोलेंगे हम tributary. Next question, that which can be easily believed, यानी कि जो आसानी से विश्वास किया जा सके जिस चीज़ पर, उसे हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं? क्रेडिबल, यानी कि विश्वसनीय। Next question, that which can not be put out और एक्सटिंग्विश्ड, यानी कि जो किसी भी चीज़ को बाहर नहीं निकाला जा सके या फिर उसे बुझाया ना जा सके तो उसे हम क्या बोलेंगे? उसे हम बोलते हैं इनएक्सटिंग्विशेबल, यानी कि अकाट्य, या जिसे बुझाया ना जा सके, बाहर ना निकाला जा सके। Next, that which can not be satisfied, यानी जो कभी भी सेटिस्फाई ना करे उसे हम क्या बोलते हैं? तो उसे हम बोलते हैं इनस्टेबल, यानी कि जो कभी भी सेटिस्फाई ना कर सके। Next question, that which can not be erased और रिमूव्ड, यानी कि जिसे भी कभी मिटाया ना जा सके और हटाया ना जा सके तो उसे हम क्या बोलेंगे? उसे हम बोलते हैं इनडेलिबल, यानी कि एमिट, जिसे कभी मिटाया ना जा सके और कभी बुझाया ना जा सके, सॉरी हटाया ना जा सके। Next question, that which can easily be curved without breaking, यानी कि जिसे आसानी से मोड़ा जा सके और वो टूटे ना, तो उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं फ्लेक्सिबल, यानी कि लचीला। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलना, क्योंकि इसमें बहुत मेहनत लगती है। मैंने बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड किया है इसके ऊपर टाइप करने में, इसकी हिंदी भी कन्वर्ट किया है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। That which can not be corrupted, तो इसे हम क्या बोलेंगे? तो इसे हम बोले हैं इनक्रप्टेबल, यानी कि सचित्र। Next question.
The system which observed to do progress और रिफॉर्म, तो उसे हम क्या बोल देंगे? जो ऑब्जर्व करता है किसके लिए? प्रोग्रेस यानी कि उन्नति के लिए, वो प्रणाली, उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम बोलते हैं reformism. Next question, temple dedicated to all gods, तो उसे हम क्या बोलेंगे? यानी कि जो एक ही मंदिर हो जो सभी देवताओं को दर्शाता हो उसे हम बोलते हैं पैंथियोन यानी कि सर्वेश्वर मंदिर। Next question, the study of population, जो जनसंख्या के जो अध्ययन करते हैं उसे हम क्या बोलते हैं? तो उसे हम बोलते हैं demography. Next question, the study of physical phenomena of lakes, तो उसे हम क्या बोलेंगे? तो उसे हम बोलते हैं limnology. Next question, separating by infection, तो उसे हम क्या बोलते हैं? जो इन्फेक्शन से पीड़ित हो उसे हम बोलते हैं इन्फेक्शियस यानी कि संक्रामक। Next question, speak in a very low tone यानी कि फुसफुसाना, तो उसे हम बोलते हैं कानाफूसी करना, उसे हम बोलते हैं whisper. Next question, something that is hidden यानी कि जो कुछ छिपा हुआ हो तो उसे हम बोलते हैं मिस्ट्री यानी कि रहस्य। Next question, so deep that the bottom can not be reached, जिसके इसका मतलब जो इतना गहरा हो जिसकी तलहटी में हम नहीं जा सकें, तो उसे हम क्या बोलते हैं? तो उसे हम बोलते हैं अनफैथोमेबल यानी कि अथाह जिसकी तलहटी में नहीं जा जा सके। Next question, a small shop that sells fashionable clothes और कॉस्मेटिक्स, तो उसे हम क्या बोलते हैं? जो फैशनेबल कपड़े बेच-, बेचती हो या फिर कॉस्मेटिक बेचती हो तो उसे हम बोलते हैं बुटीक यानी कि छोटी दुकान। Next question, serious crime like murder या फिर अर्सन, तो उसे हम बोलते हैं फिलोनी यानी कि महाअपराध। Next question, send rays of light और हीट यानी कि जो कोई भी बॉडी हो रेज भेजती हो क-, किसी तक या फिर हीट भेजती हो तो उसे हम क्या बोलते हैं? तो उसे हम बोलते हैं radiate. Next question, send back a criminal into custody और फर्दर इन्वेस्टिगेशन यानी कि कोई भी क्रिमिनल है उसे वापस भेज दिया जाएगी कस्टडी में या फिर इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, तो उसे हम क्या बोलते हैं? तो उसे हम बोलते हैं remand. Next question, secret place difficult to access यानी कि जो कोई भी गुप्त जगह हो जहाँ जाना कठिन हो तो उसे हम बोलते हैं recess. Next question, secret agreement for a fraudulent purpose. Next question, sorry, इसे हम क्या बोलते हैं? तो इसे हम बोलते हैं कोलिजन यानी कि मिलीभगत या फिर जालसाजी। Next question, search in the dark यानी कि जो अंधेरे में टटोलना या फिर किसी भी चीज़ के लिए अंधेरे में सर्च इन डार्क यानी कि अंधेरे में खोजना, तो इसे हम क्या बोलते हैं? तो इसे हम दो तरीके से बोल सकते हैं यानी कि ग्रोप या फिर फंबल, टटोलना या फिर कोई भी गड़बड़ करना। Next question, search for something यानी कि किसी के लिए खोज करना, तो उसे हम क्या बोलते हैं? तो उसे हम बोलते हैं क्वेस्ट यानी कि खोज करना। Next question, secret religious meeting यानी कि जो किसी भी धार्मिक धर्म की मीटिंग सीक्रेट मीटिंग हो तो उसे हम क्या बोलते हैं? तो उसे हम बोलते हैं कॉन्वेंटिकल।
Next question, sea with a group of many island, यानी कि जो समुद्र है बहुत ज़्यादा आइलैंड है उसमें, उसे हम क्या बोलते हैं? तो उसे हम बोलते हैं आर्चिपिलेगो, यानी कि द्वीप समूह। Next question, a signature on the back of a paper या फिर चेक, यानी कि किसी भी सिग्नेचर करते हैं हम पेपर के बैक पर या फिर किसी भी चेक के बैक पर, तो उसे हम क्या बोलते हैं? तो उसे हम बोलते हैं इंडोर्समेंट, यानी कि अनुमोदन करना। Next question, a short summary of a book और स्पीच, यानी कि जो सारांश होता है हमारे किसी भी बुक या फिर स्पीच का, तो उसे हम बोलते हैं इपिटोम, यानी कि प्रतिमान। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो में हम करेंगे कि ये जो हमारे 50 और बचे हुए हैं जो मैंने टाइप किए हुए हैं, तो 50 और बचे हुए हैं वो करेंगे। तो हमारे साथ बने रहने के लिए एक बार चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, क्योंकि अगली वीडियो उससे आपके पास जल्दी से जल्दी पहुंच सकेगी।